कानपुर के बाल संरक्षण गृह में सत्तावन लड़कियों के कोरोना पॉजिटिव और सात लड़कियों के गर्भवती पाए जाने के मामले में यूपी सरकार ने कड़ा रुख अपना लिया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के आदेश के बाद इस मामले को लेकर राज्य बाल अधिकार की सदस्य शुचिता चतुर्वेदी कानपुर पहुंची, जहां उन्होंने बाल गृह से संबंधित घटना के बारे में अधिकारियों से जानकारी ली। डॉक्टर शुचिता ने बताया कि जो चूक हुई है उसकी जांच के लिए मुझे भेजा गया है। सी एम का सख्त आदेश है कि जो भी दोषी होगा उस पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
और ये जो जो चूक हुई है इसकी जांच के लिए हमको भेजा गया है और माननीय मुख्यमंत्री जी का सख्त आदेश है कि जो भी इसमें कहीं पर किसी के माध्यम से जो चूक हुई है उसको उसके हिसाब से दंडित किया जाएगा। अगर ये इसमें अगर थोड़ी सी कहीं पर कहें तो एक प्राथमिकता देते हुए इन बच्चों को कहीं क्वारंटाइन स्टार्टिंग में कर लेते तो मुझे लगता है, लेकिन ये चूंकि कोरोना का वायरस जो है सिम्टम्स नहीं पता थे और ये आपको शो करता है आपके चार पाँच छः दिन बाद इसके सिम्टम्स पता चलते हैं, तो इस नाते भी कहीं ना कहीं, लेकिन हाँ प्रिवेंशन मैटर को देखते हुए अगर हम प्रिकॉशन लेते तो ठीक रहता।
साथ ही उन्होंने बाल संरक्षण गृह में Coronavirus फैलने की वजह कर्मचारी को बताया है। उनका कहना है कि जो कर्मचारी पॉजिटिव निकली है वो ही बाहर से आती थी, जिस कारण Coronavirus बाल संरक्षण गृह में फैला।
ऐसी बच्चियों के साथ पूरा उसके साथ कुछ स्टाफ लगाया जाता है, वो स्टाफ उनके साथ गया और एक महिला जो कि पॉजिटिव पाई गई कर्मचारी, वो बराबर उनके साथ जाती रही। वो नौ तारीख को एक डिलीवरी हुई, एक डिलीवरी बारह तारीख को हुई और वो बराबर उसके साथ जाती रही। और चूंकि स्टाफ की कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमी है और ये लोग बराबर ग्रहों में भी रहे हैं, ये लोग बराबर जब वहाँ से आते थे फिर ग्रहों में भी रहते थे, इस कारण ये कहा जा सकता है कि ये जो वायरस आया है ये वायरस कहीं ना कहीं उस कर्मचारी के माध्यम से ही आया होगा। सौ की क्षमता में एक सौ इकहत्तर है क्या, एक बाल एक सौ इकहत्तर बच्चियां थी, बालिका बालिका है क्या कि हाई कोर्ट का एक आदेश आया और हाई कोर्ट के आदेश के बाद जो ये पॉक्सो से रिलेटेड विक्टिम बच्चियां होती हैं इनको भी बालिका गृह में रखने के आदेश हो गया।
आपको बता दें कि बाल संरक्षण गृह में रहने वाली सत्तावन लड़कियों में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई है। यही नहीं, कोरोना जांच के दौरान संरक्षण गृह की सात लड़कियां गर्भवती पाई गई, जबकि एक लड़की में एच I we संक्रमण की पुष्टि हुई है। प्रेग्नेंट युवतियों में से पांच में Coronavirus के संक्रमण की पुष्टि हुई। साथ ही संरक्षण गृह का एक कर्मचारी भी कोरोना संक्रमित पाया गया है। सभी संक्रमितों का कोविड अस्पताल में इलाज चल रहा है। कानपुर से अमरीश त्रिपाठी, Punjab Kesari टीवी।